फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy S24 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन को ना factory reset कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ factory reset कैसे करेंगे फ़ोन को, और ये भी बताऊंगा कि factory reset करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए पहले तो फ़ोन को factory reset करते हैं। इसके लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में आपको factory reset आपको लिखना है। अगर रीसेट भी लिखेंगे तो भी शो हो जाएगा। तो नीचे की साइड आपको फैक्ट्री डेटा रीसेट का ऑप्शन शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको है ना इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में आपको नीचे की साइड है रीसेट का ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फोन जो है factory reset हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है ना फोन को factory reset कर सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि factory reset करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। देखिए सबसे पहले तो आपको अपने फोन का सिम कार्ड बाहर निकाल के रख लेना है, और अगर आपने फोन में कोई भी मेमोरी कार्ड अगर लगा रखा है तो उसे भी आपको फोन से बाहर निकाल के रख लेना है, ठीक है। और ये भी आपको अगला काम करना है कि आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा का सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए, या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए अपने फोन में, ठीक है। बैकअप कैसे लेना है ये भी मैं आपको बता दूंगा, और बैकअप लेने का फायदा क्या होता है ये भी बताऊंगा आगे। तो देखिए आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपके फोन की जो जीमेल आईडी होती है ना, जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड, जीमेल आईडी का पासवर्ड आपको नोट करके रखना है। ये बातें आपको ध्यान में रखनी है factory reset करने से पहले, ठीक है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि बैकअप कैसे लेना है। देखिए यहाँ पर मैं आपको ना एक ऐप के बारे में बताऊंगा, बाकी सभी ऐप में आपको बैकअप ले लेना है, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों, बैकअप लेने से पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना होगा। इसके बाद आप यहाँ पर जो है ना, मैं एग्जांपल के लिए फोन की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। गैलरी में देखिए राइट साइड की टॉप पर एक प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। आपका एक पेज आता है, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है। तो बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। आ, तो आपका इंटरनेट चालू करके अगर आप ये नीचे टर्न ऑन बैकअप है ना, टर्न ऑन बैकअप, इस बटन को टैप करेंगे तो इससे आपका जो है ना फोन की गैलरी का बैकअप आ जाएगा, ठीक है ना। यानी कि गूगल सर्वर पे आपका जो है ना डेटा सेव हो जाता है। तो इसी तरीके से आपको जो है ना अपने बाकी सभी ऐप्स का भी बैकअप ले लेना है, ठीक है। अब देखिए बैकअप लेने का फायदा क्या होता है ये भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों, बैकअप लेने का फायदा ये होता है कि आप अपने फोन को जब factory reset करते हैं ना, factory reset करेंगे तो आपका फोन जो है, फोन का जो डेटा है ना सारा का सारा डिलीट हो जाएगा, ठीक है ना। फोटो वीडियो वगैरह सब कुछ डिलीट हो जाएगा डेटा। और factory reset करने के बाद जब आप अपने फ़ोन में जो जीमेल आईडी जो आपने पहले से नोट कर ली थी, उस जीमेल आईडी को दोबारा लॉगिन करेंगे ना अपने फ़ोन में, तो सारा का सारा डेटा आपकी फ़ोन फ़ोन के अंदर वापस आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये फायदा होता है बैकअप लेने का। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को factory reset कर सकते हैं, ठीक है।